Hey guys, welcome to ADHYYAN DEFENCE ACADEMY. So आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं biomolecules chapter in one shot. ये चैप्टर आपका बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ही कम समय में आप आराम से चार मार्क्स आपके खाते में ला सकते हो, ठीक है, आपके खाते में डाल सकते हो। So it is very easy chapter. एक आपका है glucose हमें पढ़ना है, glucose फ्रुक्टोज पढ़ना है, देन उसके बाद में उनकी जो स्ट्रक्चर है, glucose की रिएक्शंस है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन glucose की रिएक्शन से पूछे हैं, ओके। देन उसके बाद हमें देखना है proteins, okay, proteins and nucleic acid. So ये सारे चीज़ें हैं और तो कुछ है नहीं इस चैप्टर में। सो एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आप अच्छी तरीके से ये नोट्स को पढ़ेंगे, यानी जो नो नोट्स में दिया गया चीज़ें और उसके साथ पीवाई के जो मैंने चिपका दिया है वो सारे चीज़ें अगर अच्छा से करेंगे तो आपके मार्क्स अच्छा आने में कोई रोक नहीं सकते हैं इस चैप्टर से। आप चार से चार मार्क्स उठा सकते हो, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, है ना। Let us let let us start. So we will discuss with the chapter that is the biomolecule, ठीक है ना। सो हम शुरू करेंगे कहाँ से, from the biomolecule. Alright guys, so मैं बड़ा पेन लूंगा, then this is what, okay. तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं बायोमोलिक्यूल। सो सबसे पहला सवाल आपसे पूछे है कि कार्बोहाइड्रेट्स क्या होता है, what is meant by carbohydrate, ये सवाल आपसे पूछा गया है, ठीक है। सो कैसे डिफाइन करते हैं, देखिए what are carbohydrates, this question was asked in 2015। आपको 2015 और 2016 में ये सवाल पूछा गया है। क्या पूछा गया, देखो कि कार्बोहाइड्रेट्स क्या है। तो एक्सप्लेन करने के लिए मुझे देखना होगा कि कार्बोहाइड्रेट एक क्या होता है, एक ऑप्टिकली एक्टिव होता है। बातों को समझना जरूरी है। कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, optically active. So optically active होने के लिए आपको क्या जरूरी है, there should be a chiral carbon. Chiral carbon किससे कहते हैं, जो कार्बन के पास चार ग्रुप, चारों के चारों ग्रुप अलग अलग हो, ठीक है। सो ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्सी मतलब बहुत सारे हाइड्रोक्सी ग्रुप रहेंगे, OH ग्रुप रहेंगे, या उसमें एल्डिहाइड ग्रुप रहेंगे, या उसमें कीटोनिक ग्रुप रहेंगे। सो कार्बोहाइड्रेट ऐसा सब्सटेंस है जो कि ऑप्टिकली एक्टिव है और उसके पास बहुत सारे OH ग्रुप है, और एट द एंड ये क्या हो सकता है, एल्डिहाइडिक हो सकता है या कीटोनिक हो सकता है। बेसिकली एल्डिहाइड जो होता है वो आपकी glucose है और फ्रुक्टोज क्या होता है, इट इज कीटोनिक। इतना बात समझ आया। देन या तो ऐसे कुछ सब्सटेंस, ऐसे कुछ कंपाउंड हो सकता है जिसको हाइड्रोलाइसिस करने पर ये सारे यूनिट्स दे दे, कार्बोहाइड्रेट्स दे दे, तो उसी को भी हम लोग क्या कहते हैं, that is also called as carbohydrates. जैसे मैं आपको एग्जांपल की तौर पे दिखा देता हूँ द स्ट्रक्चर ऑफ glucose, ठीक है। glucose के स्ट्रक्चर पहले दिखा देता हूँ, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, क्योंकि समझना जरूरी है पहले बात तो, ठीक है। तो let us try to understand, पहली बात हमें इसको समझना जरूरी है, ठीक है, the structure of glucose, okay. हाँ, आपकी डेफिनेशन क्या कह रहा है, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन, यही बात कह रहा है ना। तो देखिए हाइड्रोक्सी ग्रुप कितने हैं, देखिए इफ आई राइट हियर, ये hydroxy group O H, O H, O H, O H. So it is what? It is polyhydroxy, polyhydroxy aldehyde या polyhydroxy ketone. So this is the aldehydic group. So again आया था कि ये ऑप्टिकली एक्टिव है। Why it is optically active? Because it has chiral carbon. Chiral carbon मतलब ये कार्बन है, ये कार्बन में देखिए इनके साथ जितने ग्रुप जुड़ा हुआ है, एक दो तीन चारों ग्रुप, चारों का चारों ग्रुप अलग-अलग है। तो जो भी कार्बन के पास चारों के चारों ग्रुप अलग होते हैं उसी को हम लोग कहते हैं कायरल कार्बन कहते हैं। That is called as chiral carbon. I hope it is clear now, ठीक है। सो पूरा डेफिनेशन आपको क्लियर हुआ होगा, राइट। तो I hope it is very much clear now. तो चलिए अभी एक एक, ए, समझने की कोशिश करते हैं इस चैप्टर के जो भी रिलेटेड सवाल आए हैं, एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सो, अब आते हैं कि जो क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट को कैसे कैसे क्लासिफाई किया गया है, ठीक है। Classification of carbohydrate, basically carbohydrate की क्लासिफिकेशन किस तरीके से किया गया है, दे आर क्लासिफाइड इनटू तीन ग्रुप में क्लासिफाई किया गया है on the basis of hydrolysis pattern. तो पहले ग्रुप हम देखें मोनोसैकेराइड्स की। मोनोसैकेराइड्स क्या होता है, what do you understand by the term monosaccharides? चले समझे। से a carbohydrate that can not be hydrolyse, मतलब वो कार्बोहाइड्रेट जिसको आप फर्दर क्या नहीं कर सकते हैं, हाइड्रोलाइसिस नहीं कर सकते, यानी हाइड्रोलाइज करोगे तो ये टूटेगा नहीं, जैसे शुरुआत में था वैसे ही रहेगा। That can not be hydrolyse is called as, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मोनोसैकेराइड्स कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे देखोगे आपका glucose है, फ्रुक्टोज है एंड गैलेक्टोज है, ये सारे इंडिविजुअल यूनिट। कहने का मतलब इन सबको अगर आप हाइड्रोलाइसिस करना चाहोगे तो वह हाइड्रोलाइसिस नहीं होगा, जैसे थे वैसे ही रहेगा, ठीक है। यानी हाइड्रोलाइसिस होने के बाद अलग यूनिट आपको मिलने वाले नहीं है। तो देखो सवाल पूछा क्या है, what are monosaccharides, कोई 2015 एंड 2020, दूसरा पूछा है क्लासिफाइड ऑफ फॉलोइंग कार्बोहाइड्रेट्स, आपको बताना है कि जो सेल्यूलोस है, ओके, माल्टोस है, रैफिनोस है, फ्रुक्टोस है, ये बताना है आपको। ओलिगोसेकेराइड है, मोनोसेकेराइड है, डाइसेकेराइड्स है, ट्राइसेकेराइड्स है, ये बताना है, ठीक है। सो आगे जाकर हमें धीरे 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 क्लियरिटी मिलेगी। I hope, uh, monosaccharide समझ आया कि ये फर्दर क्या नहीं होंगे, हाइड्रोलाइसिस नहीं होंगे, उसी सारे यूनिट्स को हम क्या कहते हैं, मोनोसेकेराइड्स कहते हैं, ठीक है बेटा। Okay, so I it is clear now. So अब बात करते हैं what is meant by oligosaccharide. जब आप हाइड्रोलाइसिस करेंगे, हाइड्रोलाइसिस करने के बाद, जब आप हाइड्रोलाइसिस करेंगे, हाइड्रोलाइसिस करने के बाद आपको क्या मिलना चाहिए, दो से दस यूनिट ऑफ मोनोसेकेराइड मिलना चाहिए, दो से दस यूनिट ऑफ मोनोसेकेराइड्स मिलना चाहिए। तो ऐसे ऐसे कंपाउंड्स को हम लोग क्या कहते हैं, ओलिगोसेकेराइड्स। तो ओलिगोसेकेराइड्स को फर्दर हमने अगेन छोटी-छोटी हिस्सों में क्लासिफाई कर दिया है, जैसे कि, जैसे कि डाइसेकेराइड्स, जैसे कि कैसे कैसे, जैसे कि disaccharides, disaccharides, trisaccharides, tetrasaccharides, during, uh, depending upon the nature of monosaccharides they provide on hydrolysis. देखिए मोटा मोटा बात आगे जाके आपको समझ आने वाला है कि डाइसेकेराइड्स होता क्या है। जब आप हाइड्रोलाइसिस करेंगे ना, हाइड्रोलाइसिस करने के बाद दो यूनिट देगा, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, डाइसेकेराइड। बात की बात करता हूं, हम कहते हैं sucrose, cane sugar, C twelve H twenty two O eleven. अगर आप इसको हाइड्रोलाइसिस करेंगे एच टू ओ, तो what you are going to get, you are going to get glucose, जैसे कि C six H twelve O six plus C six H twelve O six. बेटा आप बोलोगे कि सर ये तो दोनों फॉर्मूला सेम है, आप एक को glucose कह रहे हो, एक को फ्रुक्टोज कह रहे हो। ये glucose है, ओके, ये फ्रुक्टोज है, समझ आया कि नहीं? तो ये दोनों बाद में समझ आएगा आपको, दोनों की स्ट्रक्चर अलग-अलग है, ठीक है। इसमें एल्डिहाइडिक ग्रुप रहता है और इसमें कीटोनिक ग्रुप रहता है, ठीक है। सो डाइसेकेराइड का मतलब क्या हुआ, जब हमने, जब हमने डाइसेकेराइड्स को हाइड्रोलाइसिस किया, जब हमने हाइड्रोलाइसिस किया हमें दो यूनिट मिला, कौन सा, एक glucose एंड दूसरा फ्रुक्टोज, एक glucose एंड दूसरा फ्रुक्टोज, समझ आया कि नहीं? तो इसीलिए हम इसको किस नाम से जानते हैं, that is called as disaccharide. And similarly we can go for the trisaccharides. So आप जान सकते हो। उसके बाद आपका आता है देखिए पॉलीसेकेराइड्स, डायरेक्टली हम आगे जाके और देखेंगे कुछ चीजें।
तो पॉलीसेकेराइड्स क्या है? Carbohydrate which give more than 10 monosaccharides unit on hydrolysis, unit on hydrolysis are called as polo, uh, are called as polysaccharides. बेटा समझ आया कि नहीं, है ना? तो हमें क्या करना है, पॉलीसेकेराइड्स, डाइसेकेराइड्स, मोनोसेकेराइड, ट्राइसेकेराइड ये समझना है। तो अभी मोनोसेकेराइड समझ लिया, डाइसेकेराइड समझ लिया, ओलिगोसेकेराइड समझ लिया, एंड then polysaccharide. Polysaccharides वो सारे होते हैं जो हाइड्रोलाइसिस करने पर 10 या 10 से अधिक, 10 से अधिक, 10 या नहीं, 10 से अधिक मोनोसेकेराइड्स यूनिट जनरेट करता है, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, पॉलीसेकेराइड्स। वैसे आपके एग्जामिनेशन पर्पस के लिए इनको स्ट्रक्चर नहीं पूछेंगे, ओके, स्टार्च की, सेल्यूल, ग्लाइकोजन की नहीं पूछने वाला है। This are the example of polysaccharide, ठीक है। ड्रॉ करने नहीं पूछेगा, बात लिखना जरूर है कि give the example of polysaccharide that is starch, glycogen, जरूर ये लिखना है बेटा, समझ आ गए। सो नेक्स्ट आते हैं sugar and non sugar. So what is meant by sugar and non sugar? Sugar और नॉन शुगर क्या कहते हैं? जिसका टेस्ट स्वीट होता है, ओके, उसको हम शुगर कहते हैं। जैसे कि फ्रुक्टोज स्वीट्स होता है, glucose स्वीट्स होता है, इसलिए उसको कहते हैं शुगर। देन नॉन शुगर किसको कहते हैं? Some of the carbohydrate which are not sweet, जो क्या नहीं है, मीठा नहीं है, which are not sweet in taste, उसको हम क्या कहते हैं, कॉल्ड एज नॉन शुगर, उसको हम क्या कहते हैं, नॉन शुगर कहते हैं, ठीक है। So example, all polysaccharides are non sugar. सारे के सारे पॉलीसेकेराइड्स क्या होता है, सारे के सारे पॉलीसेकेराइड्स नॉन शुगर होते हैं, that mean उनका टेस्ट स्वीट नहीं होता। ओके बेटा, आई होप ये वाली तमाम बात आपके क्लियरिटी आ गया, ठीक है ना। चलो फिर अब देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ मोनोसैकेराइड्स। मोनोसैकेराइड्स की एक एक क्लासिफिकेशन को समझते हैं। So on the basis of functional group they are of two types. ये कितने टाइप्स के बेटा, दो टाइप्स के होते हैं। एक होता है एल्डोस एंड दूसरा होता है कीटोस। बेसिकली एल्डोस कौन है मालूम है क्या? It is glucose and galactose, and ketose कौन है? That is ketose is your fructose, ठीक है। कौन होते हैं? फ्रुक्टोज। अब एल्डोस क्या होता है? What is aldose? Aldose मतलब जो एल्डिहाइडिक ग्रुप देता है, है ना, जो जिसके पास में एल्डिहाइड के ग्रुप रहता है। इफ ए मोनोसेकेराइड कंटेन्स, देखो aldehyde group, it is known as aldose. जैसे कि glucose है एंड देन गैलेक्टोस है। देन अगेन कीटोस में क्या होता है? इफ ए मोनोसेकेराइड कंटेन्स कौन सा ग्रुप? कीटो ग्रुप, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? कीटो कीटोस, ठीक है। तो चले फिर आगे बढ़ के एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। जैसे उसका एग्जांपल देखो, मैंने कहा ना फ्रुक्टोज। देन दूसरा क्लासिफिकेशन देखिए, on the basis of carbon atom, कितने कार्बन एटम देखिए, वही सेम, अगर आपके पास तीन कार्बन एटम है, ठीक है, और उसमें एल्डिहाइडिक ग्रुप है, तो बात की बात करता हूं, ठीक है, let me explain. जैसे सी एच ओ, एक कार्बन, ओके, मानो इधर ओ एच है, ओ एच एच, एंड यहाँ पर आपका है सी एच टू ओ एच, एक दो तीन, कितने कार्बन है भाई? तीन कार्बन। और कौन से ग्रुप है? Aldehydic group. सो ये क्या होगा? This is एल्डोट्रायोस। ये क्या होगा? एल्डोट्रायोस। Then अगर आपका कीटोनिक ग्रुप है, if there is a ketonic group, for example, for example यहाँ क्या करो, C double one O, okay, C double one O, then again C H two O H, and यहाँ पर भी मानो कोई एक C H two O H group है, तो यहाँ पर कौन से ग्रुप है? There is presence of ketonic group. Okay, so कितने कार्बन है? एक दो तीन, तो ये क्या होगा? कीटोट्रायोस होगा। उसी तरह है glucose एक क्या है? उसी तरह glucose एक कीटो हेक्सोस है। glucose एक क्या है बेटा? It is a keto hexose. कैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। glucose एक कीटो हेक्सोस है, कैसे आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। See how it is glucose. ऊपर में आपका कौन सी कार्बन रहता है? C H O carbon. Then उसके बाद एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, एक दो तीन चार पांच, उसके बाद आपका आता है सी एच टू ओ एच, ठीक है बेटा। सो यहाँ पर कौन सी कार्बन है? एच ओ एच, एंड यहाँ पर O H, H H O H, H O H. तो ये कौन सा है? It is keto hexose और aldo, sorry not keto hexose, since यहाँ पर एल्डिहाइड के ग्रुप है, यहाँ पर कौन से ग्रुप है? एल्डिहाइड के ग्रुप है, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, क्या कहेंगे? एल्डो हेक्सोस कहेंगे। It is called as aldo hexose, it is called as aldo hexose. बेटा समझ आया? Then उसके बाद आपका आता है कीटोन। सो फ्रुक्टोज भी आप क्या कह सकते हो? कीटो हेक्सोस कह सकते हो। बेटा समझ आया सबको? ओके, सो डिपेंडिंग ऑन, अगर तीन है तो एल्डोट्रायोस, चार है तो एल्डोटेट्रोस, पांच है तो aldopentose and so on. So ये बात भी आपको अच्छी तरीके से समझ आए होंगे, ठीक है बेटा। सो चले आगे बढ़े। सो let us आगे बढ़ते हैं। सो अब बात करते हैं glucose, ठीक है भाई, मैं बता रहा हूं ना, इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये glucose, आपकी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत सवाल पूछा गया, ठीक है। सो glucose, glucose को हम क्या कहते हैं? एल्डोहेक्सोस भी कहते हैं ना, एल्डोहेक्सोस भी कहते हैं, ठीक। तो ये क्या है? It is an example of aldohexose. देखिए glucose किसकी एग्जांपल है? अरे ये एल्डोहेक्सोस की एग्जांपल है। क्या है? It is present in, कहां पर मौजूद होता है ये? स्वीट फ्रूट्स में प्रेजेंट होता है। It is present in sweets fruits and कहां पर प्रेजेंट होता है? इन हनी।
ठीक। So preparation of glucose, glucose को कैसे बनाया जाता है, देखो कितने सवाल पूछा गया। Explain the preparation of glucose from the cane sugar 2007, how glucose is prepared from cane sugar 2008, 2018, describe laboratory method of preparation of glucose 2014, how glucose prepared from sucrose 2009। इतना सारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो कैसे करोगे बेटा, तो देखते हैं, फिर समझने की कोशिश करते हैं। देखें तो फ्रॉम sucrose जिसको हम कैन शुगर भी कहते हैं, फ्रॉम sucrose जिसको हम कैन शुगर भी कहते हैं, फ्रॉम कैन शुगर, ठीक है। तो क्या होगा, if glucose is boiled with dilute HCl, glucose को किससे बॉइल किया जाए, डाइल्यूट HCl या तो किससे, H2SO4, कहां पर, in alcoholic solution cellulose and fructose are obtained in equal amounts, ठीक है बेटा। क्या हो रहा है कि अगर आप, अगर आप क्या करते हो, glucose को, ए, sucrose को हीट करते हो पानी के साथ, है ना, in the in acidic medium C C twelve, जैसे अभी कुछ देर पहले किया था, C twelve H twenty two O eleven plus H two O, इसमें एसिडिफाई कर दोगे, ठीक है। कौन सा एसिड, जो H plus आप देख रहे हैं ना, ये कहाँ से आ रहा है, it is from dilute H C L और डाइल्यूट H two S O four से आ रहा है। तो आपको क्या मिल रहा है, glucose एंड फ्रुक्टोज। आप बोलोगे कि सर दोनों का फॉर्मूला तो सेम है, एक को glucose एक को फ्रुक्टोज, गलत तो नहीं है? गलत नहीं है, फॉर्मूला सेम है, बट दोनों के स्ट्रक्चर अलग अलग है बेटा, ठीक है। सो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओके, सो यहाँ क्या कह रहा है, how is glucose prepared, ये तो हो गया, ये सारे ऊपर की क्वेश्चन की जवाब आपको मिल गया, बस इतना ही लिखना है, इतना भाषा लिख के यही क्वेश्चन लिखना है आपको, एक मार्क दो मार्क जो बोर्ड के हिसाब से आता है मिल जाएगा, समझ आया ना बेटा। तो ये हो गया। नेक्स्ट आपका आता है sucrose, sorry not sucrose, it is starch. See question में क्या पूछा देखिए, फ्रॉम स्टार्च क्या कह रहा है, how is glucose prepared from starch, glucose को स्टार्च से कैसे तैयार किया जाता है, और how is glucose prepared by commercial method 2019, write commercial method of preparation of glucose, write preparation of glucose from sucrose जो आगे की क्वेश्चन था, write the chemical reaction for the preparation of glucose from the sucrose जो भी आगे का क्वेश्चन था। इतना क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। सो सो मेनी क्वेश्चन गाइस, सो आप आराम से सोल्व कर सकते हो, ठीक है, इजीली यू कैन सोल्व, ठीक है ना। So from starch glucose is obtained by hydrolysis of starch. हम क्या करते हैं, स्टार्च को हाइड्रोलिसिस करते हैं by boiling with dilute H two S O four. तो जो H plus आ रहा है it is coming from dilute H two S O four, ठीक है बेटा। From where it is coming, it is coming from dilute H two S O four.
ठीक है। So I hope it is clear. See this is the starch formula, C six H ten O five, N number of unit plus N number of H two. So आपको क्या देता है, you get glucose, you get glucose. यानी स्टार्च को जब वाटर मॉलिक्यूल के साथ in the presence of acid आप हाइड्रोलाइसिस करते हो तो हमें मोटा मोटा बात क्या है, हमें glucose मिलता है। And we are preparing glucose now. हम क्या प्रिपेयर कर रहे हैं, glucose तैयार कर रहे हैं। ठीक है बेटा। So I hope it is clear now. हम्म, तो अब आती है स्ट्रक्चर ऑफ glucose. ठीक है, इसका पीछे कहानी बहुत है, सो हम कहानी के पीछे नहीं जाएंगे, हम जाएंगे कहाँ से मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। ठीक है, हम कहाँ से मार्क स्कोर कर सकते हैं वही देखना है। तो स्ट्रक्चर ऑफ glucose, ठीक है। सो क्या कह रहा है, glucose एक एल्डोहेक्सोस है, हम लोग जानते हैं ऑलरेडी, ओके। और N is also known as dextrose, क्योंकि इसका जो रोटेशन किसकी तरफ है, राइट की तरफ है। तो जब कोई भी सब्सटेंस आप जानते हैं ना, एक अगर लाइट की सोर्स है, लाइट की सोर्स हमेशा आपको कौन कौन सी वेव देते, वेव्स देते, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स देते, यानी इलेक्ट्रिक वेव्स और आपका कौन सा वेव्स होता है, मैग्नेटिक वेव्स, जो एक दूसरे का परपेंडिकुलर से चलता है। पर जब हम पोलराइजर लगाते हैं तो हमें एक ही टाइप का वेव मिलता है। तो जब वो ऐसे glucose वाले कंपाउंड के साथ टकरा जाएंगे तो देखा गया कि इनका जो मूवमेंट किसकी तरफ है, राइट की तरफ। ओके, किसकी तरफ, राइट की तरफ। जब राइट की तरफ घूमेगा तो हम इसको क्या कहते हैं, डेक्स्ट्रो, डेक्स्ट्रो रोटेटोरी, रोटेटोरी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं बेटा, इसको हम कहते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटोरी कहते हैं। I hope it is very clear now. ठीक है, सो हमें मालूम है कि glucose की स्ट्रक्चर को कैसे पाया गया है, सी सिक्स एच ट्वेल्व ओ सिक्स। इसका पीछे कहानी है, कैसे आया, किस तरीके से प्रूव किया हमें, हमने। So we don't need at all, जो एग्जाम की जरूरी है उतना ही बात करेंगे बेटा, इतना ध्यान रखना। ठीक है, so reaction with red phosphorus and H I, ये पहला रिएक्शन और क्वेश्चन आ चुका है। ठीक है, reaction with red phosphorus and H I. ठीक है, सो यहाँ देखो नोट, जब red phosphorus and H I use करते हैं ये बन जाता है रिड्यूसिंग एजेंट। तो रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब क्या होता है, किसी डबल बॉन्ड को हटा के एच टू लगा देना, एच लगा देना, किसी ऑक्सीजन को हटा के एच लगा देना, ये सब प्रोसेस हम क्या कहते हैं, रिडक्शन कहते हैं। जैसे it reduce all oxygen containing functional group into respective alkane. समझ आया? इसका मतलब ये क्या कर रहा है, जितने सारा आपका एल्केन है, सॉरी कोई भी फंक्शनल ग्रुप जिसमें ऑक्सीजन हो, सबको न्यूट्रलाइज करके क्या बना देता है, हाइड्रोजन बना देता है। सिंपल काम, जिसका मतलब जैसे कि एल्डिहाइड है, कीटोन है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, वो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, एस्टर है, ठीक है, देन एसिड क्लोराइड है, इन सब ग्रुप को क्या बना देता है, it will convert into simple alkane, into corresponding alkane. ठीक है, सिंपल बात। अब एक देखते हैं, जैसे ये एग्जांपल है, ठीक है, जैसे ये एग्जाम्पल है, कौन से example, C H three C H two O H, red P, जब रेड फॉस्फोरस रिएक्शन कर रहा है, देखिए ओ एच ग्रुप किसमें बदल गया, ओ एच ग्रुप किसमें बदल गया, ये कंप्लीटली एल्केन में बदल गया। एंड द सेम ईयर इसमें और एक ओ एच एच टू मिसिंग है, C H three C H two C H two O H है। जब रेड फॉस्फोरस एच आई से ट्रीट किया आपको क्या मिला, प्रोपेन मिला। ठीक है, यू गॉट प्रोपेन। तो ये बात आप लोगों को समझ आया, क्लियर है कि नहीं? तो on heating with H I, जब आप एच आई के साथ हीट करते हो इट फॉर्म्स क्या कहते हैं, नॉर्मल हेक्सेन बना देता है glucose को। इसका मतलब क्या, glucose को एच आई के साथ अगर हम हीट करेंगे हमें क्या मिलेगा, नॉर्मल हेक्सेन मिलेगा, suggesting that all the carbon atom are present in straight chain. तो आप कह सकते हो glucose की फॉर्मूला में कैसे आप प्रूफ करोगे, कैसे आप प्रूफ करोगे कि सारे कार्बन स्ट्रेट चेन में लगा हुआ है। तो हम एच आई के साथ रिएक्शन करेंगे, एच आई के साथ रिएक्शन करने के बाद हमें क्या मिल रहा है, नॉर्मल हेक्सेन मिल रहा है। देखिए यहाँ पर मैं रिएक्शन दिखा रहा हूँ नीचे में, और आया भी है एग्जाम में। देखिए ये आपका glucose की फॉर्मूला है। तो अगर लिखना नहीं आ रहा है तो ऐसा है बेटा, ये सी डबल वन ओ एच आप कह सकते हो, ठीक है। सो बाकी ये है एच ओ एच है, देन ओ एच इधर है, इधर एच है, इधर एच है, इधर ओ एच है, इधर एच है, इधर ओ एच है, एंड इधर सी एच टू ओ एच है। ये glucose की स्ट्रक्चर। सो जब आपने रेड फॉस्फोरस और एच आई के साथ हीट किया, red P, okay, red P and H I के साथ आपने जब हीट किया तो ये किसमें बदल गया मालूम है क्या, इट कंप्लीटली चेंज, किससे, that is C H three C H two C H two, एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें बदल गया एक दो तीन चार पाँच छः। समझ आया या नहीं? Okay, so I hope it is very much clear now, ठीक है। सो ये किसमें बदल गया, पूरा का पूरा ओ एच ग्रुप, जितना ऑक्सीजन कंटेनिंग ग्रुप है इन सबको, इन सबको, इन सबको, इन सबको किसमें बदल दिया, हेक्सेन में बदल दिया। देखिए छह कार्बन था, एक दो तीन चार पाँच छह, तो हमें छह कार्बन मिला हेक्सेन, ठीक है। सो यू गॉट हेक्सेन। इतना ही ध्यान रखना, ये रिएक्शन इसको याद रखो, रेड पी डालो तो एन हेक्सेन बना दो। तो ये question, what is the action of H I on glucose, what is the action of H I on glucose, H I के glucose के ऊपर एच आई का क्या रोल रहता है, बस ये रोल, जो आपका एल्डिहाइड था, जो आपका ओ एच ग्रुप था, सबको किसमें बदल दिया, नॉर्मल हेक्सेन में बदल दिया। I hope it is very clear now, आया समझ में सबको? तो चले फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो आगे कैसे है, तो reaction with hydroxyl amine. Next आपका कौन सा है, रिएक्शन विथ हाइड्रोक्सिल एमीन।
Reaction with hydroxyl amine and H C N, N H two H N H C N, ठीक है, समझ आया कि नहीं? N H two O H N H C N. तो ये तीनों का रिएक्शन आया, ये भी बहुत बार आ चुका है। देखिए रिएक्शन विथ हाइड्रोक्सिल एमीन, इसको हम क्या कहते हैं? हाइड्रोक्सिल एमीन कहते हैं, ठीक है, हाइड्रोक्सिल, हाइड्रोक्सिल एमीन कहते हैं बेटा, समझ आए ना? ये किसको, इसको क्या कहते हैं? हाइड्रोक्सिल एमीन कहते हैं। लेकिन कैसे, कैसे पहचाने इसको? जो हाइड्रोक्सिल एमीन से देखिए यहाँ पर एन ओ एच, बेटा एक हाइड्रोजन है, है, इधर एक हाइड्रोजन है, है, सो ये क्या बनेगा? ये इस तरीके से निकल जाएगा, ठीक है। ये कैसे, ओहो आई एम सॉरी, ये कैसे निकल जाएगा? एच टू ओ बन के निकल जाएगा, एच टू ओ बन के निकल जाएगा। देन इसको आपको क्या करना है? चिपका देना है, कहां पर? एल्डिहाइड ग्रुप के ऊपर। देखो ये चिपक गया, सब कुछ एक जैसा है, सी एच ओ एच फोर है, C H O H four है, सी एच टू ओ एच है, सी एच टू ओ एच है, सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है। बस क्या हुआ, यहां से एक वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, only the removal of one water molecule, ठीक है। सो ये, सो देखो क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन कैसे, कैसे पूछा, what is the action of, what is the action of hydroxylamine on glucose. आपने देखा, देखो 16 17 18 नॉन स्टॉप पूछा है सवाल, ठीक है। तो क्या बना दिया, बस ऑक्साइम बना दिया है, यानी एक वाटर मॉलिक्यूल हटा दिया है, ठीक है। Give chemical reaction of glucose with glucose with hydroxylamine, यही सेम रिएक्शन को लिखना है, ठीक है। देखिए 16 17 18 2008 कितने बार पूछा गया, और <laughs> इससे ज्यादा और क्या पूछा जा सकता है यार, हाँ इससे ज्यादा मैं देखता ही नहीं हूँ पूछने वाला, ठीक है। सो नाउ इट इज एक बजकर आठ मिनट, हमारा वीडियो पहुंच चुका है 26 मिनट, ठीक है। तो चले फिर शुरू करें। तो यहाँ पर पूछा गया next is H C N, next क्या है भाई, H C N, hydrogen cyanide के साथ क्या होगा। मेरे हिसाब से ये सिंपल रिएक्शन है, अगर आपको समझ आया कि नहीं, बाकी सब कुछ तो सेम ही रहने वाला है। देखो ये C double one O H की ग्रुप रहता है इधर, ठीक है, कैसे रहता है, आ, मैं इस कलर को लेता हूँ। मान लें यहाँ पर क्या है, डेल्टा माइनस है और यहाँ पर डेल्टा प्लस है, इतना बात तो समझ आ रही है। देन उसके बाद आपका क्या आता है, H plus, H plus C N minus. तो सी एन माइनस ये क्या है, ये एक न्यूक्लियोफाइल है, क्या करेंगे, ये इस पर अटैक करेंगे और ये निकल जाएगा, समझ आया कि नहीं। तो देन उसके बाद जो H ये निगेटिव होगा तो अगेन H को अट्रैक्ट करेगा, किसको अट्रैक्ट करेगा, इसको। तो कहने का मतलब क्या बनेगा आपका C जो O है, O के साथ क्या जुड़ गया, OH जुड़ गया, देन उसके साथ एक CN जुड़ गया, और क्या है, ऑलरेडी एक हाइड्रोजन है, ऑलरेडी इसके साथ एक कनेक्शन है, ये कनेक्शन है। तो क्या OH H HCN बनेगा और कुछ नहीं। आप देखो ये एल्डिहाइड ग्रुप है, इसको किसमें बदल लिया, देखिए एक CN है, ठीक है, एक CN है, देन एक H है एंड एक OH है, बस उतना ही काम है। बाकी देखो CHOH जैसे थे जैसे थे जैसे थे वैसे है अभी भी। क्लियर है या नहीं है बताओ? एकदम एकदम बढ़िया सा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया से आया हुआ है बेटा, समझ आया, ठीक है ना। सो ये कुछ है ही नहीं, बस आपको एल्डिहाइड ग्रुप को किसमें बदल देना है, इस ये इसमें बदल रहा है। कैसे, पहले CN ने कहाँ अटैक किया, इस पर अटैक किया, ये निकल गया, तो ये निकल गया तो किसको गेन किया, हाइड्रोजन को, तो क्या हाइड्रोजन को गेन किया तो O क्या बन गया, OH, फिर डबल बॉन्ड तो टूट गया, देन इधर कौन सा H ऑलरेडी है, एक CN ऐड हुआ है बस, ठीक है बेटा। So I hope it is clear now. Okay, so next पूछ रहा है what happens when glucose is treated with hydrogen cyanide. 2014 और 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है कि glucose को जब आप हाइड्रोजन साइनाइड के साथ ट्रीट करोगे तो आपको क्या मिलेगा बेटा, ठीक है। सो यही चीज मिलेगा आपको। आई बात समझ में, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, साइनोहाइड्रिन भी कहते हैं, ठीक है। अब 4 नंबर की तरफ आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सो क्या कह रहा है, reaction with mild oxidising agent. ये सवाल कितने बार दोहराया पता नहीं यार, so many time this question was asked, ठीक है। कैसे, क्या कह रहा है देखो, reaction with mild oxidising agent, reaction with mild oxidising agent कौन है, ब्रोमीन वाटर, ठीक है, ब्रोमीन वाटर। ये क्या करता है, ये glucose के साथ रिएक्शन करता है, ठीक है, यानी ब्रोमीन वाटर glucose के साथ रिएक्ट करता है और क्या बना देता है, ग्लूकोनिक एसिड बना देता है। This reaction indicates the presence of glucose content aldehyde. इससे क्या पता चलता है कि glucose के पास एल्डिहाइड ग्रुप है। सो, आपसे ऐसे भी सवाल पूछा जाता है, how you can prove that glucose content, glucose content aldehyde group. तो by reaction with bromine water उसको किसमें बदल देता है, सी डबल ओ एच में, एसिड बना देता है। देखिए सब कुछ सेम रहेगा, ये ये सेम, ये ये सेम, क्या चेंज हुआ, जो सी एच ओ है एल्डिहाइडिक ग्रुप है वो किसमें बदल गया, बस सी डबल ओ एच में बदल गया, कुछ भी और बदलाव नहीं है, बस इतने हैं। आप खुद ही सब जो glucose है, glucose को ग्लूकोनिक एसिड में, हो सकता है आपकी सवाल पूछे convert glucose into gluconic acid, glucose को किसमें बदलो, ग्लूकोनिक एसिड में बदलो, पॉसिबल है क्या? है बिल्कुल पॉसिबल। glucose इनटू glucose कैसे, बाय एडिंग ब्रोमीन वाटर। देखो सवाल कैसे पूछा गया, what is the question, write the reaction that indicates the presence of CHO group in glucose.
किससे? ब्रोमीन वाटर जो सी एच ओ ग्रुप है किसमें बदल जाएगा? सी डबल ओ एच में, ठीक है, बाकी सब सेम। तो पहला reaction done. How will you convert glucose into gluconic acid? मैंने बोला जो पूछा जा रहा है 2008 में पूछा गया, glucose को ग्लूकोनिक एसिड में कन्वर्ट करना, क्या डालना है? बस bromine water. Then what is the action of bromine water on glucose? 14, 16, 18। अगर ब्रोमीन वाटर डाल रहे हो glucose पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? ग्लूकोनिक एसिड बनेगा। Then give chemical reaction of glucose with bromine water. As it is सब क्वेश्चन के लिए जितना क्वेश्चन अलग अलग तरीके से पूछा आपको वही आंसर देना है, आपको वही आंसर देना है और कुछ नहीं बेटा, समझ आ गया? ओके, then पांचवी अगेन नेक्स्ट क्या कह रहे हैं कि glucose react with acetic anhydride. So acetic anhydride का फॉर्मूला क्या रहता है बेटा? देखो C H three C double one O एक ओ रहेगा, सी डबल वन ओ एक रहेगा, एंड सी एच थ्री। ये है आपका एसिडिक एनहाइड्राइड। अब इसमें क्या देखने को मिलेगा मालूम है? यहां पर कट कर दो तो जिस, जिसके पास ऑक्सीजन ग्रुप है वो अपना एक एसिड बना लेगा, यही ग्रुप अपना कहाँ ऐड होगा? This will add to the glucose. ये कहाँ ऐड होगा? ये glucose पे ऐड होगा। देखिए C H O, C H O H, C H two H. अब यहाँ देखिए क्या बना, हर जगह पर ओ सी एच ओ। कैसे हुआ आपको समझ नहीं आ रहा होगा, मैं तभी भी समझा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपके ये glucose है सी एच ओ, मानो यहाँ पर एच है और यहाँ पर ओ एच था, क्या था? ओ एच। अब एच को हटा दिया हमने, क्या कर दिया? एच को हटा दिया। जो एक एच हट गया ना तो एक किसके साथ बना दिया हमने? C H three C double one O. जो एच यहां से ओ से हट गया, ओ एच इसके साथ जाएगा, एसिड बन गया, उसका कहानी खत्म। अब हमारे पास कौन सा बचा हुआ है? यही बचा हुआ है बेटा, ठीक है। सो ये पोर्शन में क्या बचा हुआ है? एक सी डबल वन ओ बचा हुआ है और एक सी एच थ्री बचा हुआ है, ठीक है। सो ये चीज यहाँ लिखा हुआ है C double one O, that is C, C double one O C H three. So C double one O C H three. बेटा समझ आया या नहीं बोलो, क्लियर है? तो इसी तरह से ये किसकर लगेगा? चारों के चारों कार्बन के ऊपर ये लगेगा, यानी पांचों के पांचों कार्बन के ऊपर, सॉरी चारों, चारों के चारों ओ के ऊपर लगेगा, ठीक है, चारों के चारों ओ के ऊपर लग जाएगा, ठीक है। इवन जो नीचे में सी एच टू ओ एच है उसकी जगह पर भी लगेगा, ठीक है, इसीलिए लग गया देखो ओ सी एच थ्री। ये सारे तमाम बातें हैं, I think आपको अच्छे तरीके से समझ आया होगा। इज इट क्लियर नाउ? ठीक है बेटा, तो I hope it is very very, I hope it is very very clear now, ठीक है। सो अब अभी तक हम लोग 33 मिनट तक पहुंच चुके हैं। सो लगभग glucose खत्म करने जा रहे हैं हम लोग, ठीक है।
तो यही आपका मैंने जो भी रिएक्शन था वो बता दिया। Then glucose as well as क्या कह रहा है, glucose as well as gluconic acid both react with nitric acid. Glucose और ग्लूकोनिक एसिड क्या करते हैं बेटा, दोनों के दोनों नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करके आपको क्या देता है, सैकरिक एसिड देता है। और पूछा जा सकता है how glucose is converted into saccharic acid और how gluconic acid is converted into saccharic acid. ठीक है, सो एक एक करके समझते हैं। तो जैसे यहाँ पर है नाइट्रिक एसिड आपने ऐड किया, ठीक है, सो इन्होंने क्या कर दिया, जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है उसको किस में बदल दिया, C H C double O H में, और जो आपका C H two O H group है उसको भी उन्होंने किस में बदल दिया, C double O H group में। सो कहने का मतलब क्या, जो एच एन ओ थ्री है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। जो भी C H two O H group और C double one O C double one O H group है सबको किस में बदल देता है, सी डबल ओ एच में बदल देता है। ठीक है, कहने का मतलब एल्डिहाइड हो या अल्कोहलिक ग्रुप हो सबको सी डबल ओ एच यानी एसिड बना देता है। ठीक ना, I hope it is also clear, जिसको हम कहते हैं सैकरिक एसिड कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, सैकरिक एसिड। उसी तरह यहाँ पर देखो ये ग्लूकोनिक एसिड था, glucose से ग्लूकोनिक एसिड हमने कैसे बनाया, by using bromine water, right. So इस चीज को ग्लूकोनिक एसिड को फर्दर किसके साथ ट्रीट कर सकते हो, एच एन ओ थ्री के साथ। Then जो आपका सी एच टू ग्रुप है, C H two O H group है, इसको किसमें बदल देगा, again C double O H group में बदल देगा। This will be converted into C double O H group. तो बेटा I hope it is very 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 clear now, बहुत ही अच्छी तरीके से आपको क्लियर हुआ होगा। ठीक है, सो देखिए सवाल क्या पूछा, how will you convert glucose into, how will you convert glucose into saccharic acid. Glucose को हम सैकरिक एसिड में कैसे बदल सकते हैं, ठीक है, कैसे हम बदल सकते हैं। How will you convert glucose into saccharic acid. Then what is the action of dilute H N O three on glucose fourteen fifteen, fourteen sixteen दो हजार आठ। कितने बार पूछा गया देखो भाई। ठीक है, सो I hope आपको अच्छी तरीके से समझ आ रहा होगा मेरी सारे बातें। ठीक है, then so on the basis of above information, सारा इंफॉर्मेशन के, अ, वजह से हमें आप glucose की फाइनल स्ट्रक्चर हम इसमें पहुंच चुके हैं। ठीक है, so we are into the final conclusion that ये आपकी glucose की स्ट्रक्चर है। This is the structure of glucose. ठीक है, सो बेटा I hope it is clear now. हम्म, तो जितना सारा एबव एविडेंसेस हमें मिला, ऊपर में जितने रिएक्शन किया उसी के आधार पर glucose के स्ट्रक्चर फाइनली हमने ये डिसाइड किया।
ठीक। सो आप बोल रहे हैं देखो, draw the simple projection formula, simple projection formula of D glucose and D fructose, ठीक है। Simple projection formula of D plus glucose and D minus fructose. तो ये glucose की कैसा रहेगा बेटा, glucose ये है, देन अगेन फ्रुक्टोज की अगर बात करें, ठीक है, that is C H two O H, then आपका क्या मिला, सी डबल वन ओ, ठीक है, इसको हटा देना, आ, ठीक है। तो ये कैसे रहेगा, आ, सी डबल वन ओ, देन उसका बाद जो भी ओ एच ग्रुप है, 1 2 3 4 5 6, तो ये है आपकी फ्रुक्टोज, ये है आपकी glucose, ठीक है बेटा। सो ये स्ट्रक्चर बोला है, draw the simple projection formula of D glucose and D fructose. Okay, so I hope it is clear now. So आगे की तरफ चलते हैं। आगे क्या देखिए, glyceraldehyde is a, is a smallest carbohydrate. Glyceraldehyde क्या है, सबसे छोटा कार्बोहाइड्रेट है। ये आपके क्या है, कायरल कार्बन है, ठीक है। यहाँ पर C H two O H group है, यहाँ सी एच ओ ग्रुप है, यहाँ ओ एच है, यहाँ एच है। चारों के चारों ग्रुप इस कार्बन के साथ जुड़े हुए हैं, सारे के सारों अलग है, इसलिए ये कौन सा कार्बन है, ये एक कायरल कंपाउंड है और कायरल कार्बन है, ठीक है। So fructose is the sweetest sugar in all sugar. सारा शुगर में सबसे मिठास कौन है, most sweet is your fructose, ठीक है। सो अब बात करते हैं डी एन एल नोमेनक्लेचर में, ठीक है, डी एन एल। तो glucose की बात करते हैं। अगर लास्ट सेकेंड कार्बन में, अगर लास्ट सेकेंड कार्बन में ओ एच ग्रुप किस साइड में हो, राइट हैंड साइड में हो, तो उसको हम क्या कहते हैं, डेक्स्ट्रो रोटेटरी। इसलिए किससे डिनोट करते हैं, डी से डिनोट करते हैं। देन एल फॉर्म, अगर लास्ट सेकेंड कार्बन किस में हो, लेफ्ट हैंड साइड में हो, तो उसी को हम लोग एल फॉर्म कहते हैं। So D form and L form आपको अच्छी तरीके से समझ आया। जैसे यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ क्या है, O H group right side में है, राइट हैंड साइड में है, इसलिए डी ग्लिसरल्डिहाइड। अब O H group left hand side में है, इसलिए ये क्या हुआ, एल ग्लिसरल्डिहाइड। बेटा समझ आया या नहीं, क्लियर? सो आई होप ये वाला बात भी आपको अच्छी तरीके से क्लियर हुआ होगा, ठीक है। तो चलिए अगेन बात करते हैं। तो ये तो पूछा नहीं है, तो यहाँ से शुरू करते हैं। तो साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ glucose ये कैसे आया, how we came into this group, ठीक है। एक alpha D glucose and beta D glucose, ये होता क्या है अभी आगे समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये नोट है, सो मैं इसको पावर पॉइंट के थ्रू से समझाना चाहूँगा, ठीक है। So I will clear this through the help of power point, ठीक है। सो एक मैं प्लेन पेज लेता हूँ, हम्म, ब्लैंक पेज, ओके, एक ब्लैंक पेज ले लिया जाए, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर कैसे आएगा मैं आपको दिखा देता हूँ, how it is coming. जैसे glucose के स्ट्रक्चर बेटा आपने क्या देखा, C double one O, is it visible, not visible, इसको मिटा देता हूँ, इरेज ऑल। हाँ, जैसे यहाँ पर C double one O H, इतना तो दिख रहा होगा आपको, ठीक है, C double one O H, then यहाँ पर H O H O H H H O H, दूसरा और एक है O H and H, then उसका बाद है सी एच टू ओ एच, उसका बाद है सी एच टू ओ एच, ठीक है। ये बात तो समझ आए बेटा। सो अब क्या होगा, ये पांच, एक नंबर कार्बन, 1 2 3 4 5, जो 5 नंबर कार्बन है ना, 5 नंबर कार्बन में ओ की स्ट्रक्चर कहां पर है, ओ, ओ में आपकी लोन पेयर होते हैं। तो ये ओ क्या करता है ना बेटा, ये अटैक कर देता है इस कार्बोनिल ग्रुप को, जैसे मैंने आपको एच सी एन के रिएक्शन दिखाया ना, सेम ये किसको अटैक कर देता है, कार्बोनिल ग्रुप को। जैसे ही कार्बोनिल ग्रुप को अटैक किया, ये क्या हुआ, ये निगेटिव बन गया। Then ये निगेटिव जैसे ही बन गया, एच को उठा लिया, उन्होंने किसको उठा लिया, एच को। तो अब जब ये हुआ तो किस तरीके से बन गया आपका, देखिए दो केस अराइज हो सकता है, कैसे, OH and H, right. तो ये सब कुछ एज it is रहेगा बेटा, सब कुछ एज it is, ठीक है। अब यहाँ पर 1 2 3, 1 2 3 4 5, सो पांचवी कार्बन में हमारे पास क्या था, ऑक्सीजन था, तो ये ऑक्सीजन को हम ऐसे लिख सकते हैं। नीचे में आप सी एच टू ओ एच जरूर लिखें और यहाँ पर एच जरूर लिखें, ठीक है, यहाँ पर एच ओ एच जरूर लिखें एंड यहाँ पर ओ एच एंड एच जरूर लिखें, ठीक है बेटा, ये समझ आया। Then यहाँ पर भी एच ओ एच जरूर लिखें। अब बात आती है ये, जब इस पर अटैक किया, एक हो सकता है एक ओ एच, एक ओ एच किधर हो, यहां पर अब क्या क्या बन रहा है देखो, एक तो ये इस तरीके से आएगा, इसका ज्वाइन ऐसे होगा, ठीक है। अब क्या है, एक एच बचा है, हो सकता है ये एच लेफ्ट साइड में हो या राइट साइड में हो, then ओ, अगर ओ एच लेफ्ट साइड में है या राइट साइड में होगा, ठीक है। Then दूसरा तरीका क्या हो सकता है, दूसरा तरीका क्या हो सकता है, क्या हो सकता है कि आ, ऑक्सीजन, ठीक है। तो यहाँ पर हो सकता है कि जो OH है ये राइट साइड में हो, देन H, ठीक है, देन उसके बाद again H OH, then again, uh, OH H H OH, then ये वाला कार्बन इधर से जुड़ जाएगा, नीचे में C H two O H then H. समझ आया बेटा? सो आई होप ये क्लियर है। अब इन दोनों में क्या अंतर है? OH ग्रुप एक बार राइट साइड में, लेफ्ट साइड में है, OH ग्रुप एक बार राइट साइड में है। तो कार्बन में सिर्फ OH ग्रुप डिपेंड डिफर कर रहा है। क्या डिफर कर रहा है? सिर्फ OH ग्रुप डिफर कर रहा है, ठीक है। सो इसी को हम लोग क्या कहते हैं? एनोमेरिक कार्बन। क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? एनोमेरिक कार्बन कहते हैं। क्या कहते हैं? एनोमेरिक कार्बन, यानी OH ग्रुप एक लेफ्ट में, OH ग्रुप एक राइट में। कौन सी कार्बन नंबर पोजीशन पे? कार्बन नंबर 1 पोजीशन पे। बेटा ये बातें समझ आया या नहीं? I hope it is very clear now. So यहां से हम स्ट्रक्चर जनरेट कर सकते हैं। कैसे? सो ये देखो हम कैसे तैयार करेंगे, ऐसे। ओके, अगेन ये भी ध्यान रखना, जब ये वाला कार्बन पे OH ग्रुप अगर राइट साइड पे है तो अल्फा, अगर OH ग्रुप लेफ्ट साइड में है तो बीटा, ये ध्यान रखें। सो यहां पर क्या लगाना है बेटा? एक ऑक्सीजन लगाना है, O। ये आपका क्या है? O। कौन सा ऑक्सीजन? ये वाला O, ठीक है। देन ये पहला carbon, carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4, carbon number 5। So carbon number 6 में हमेशा ध्यान रखना क्या होगा, सी एच टू ओ एच ऊपर, देन एच नीचे, ये फिक्स रहेगा। ये क्या रहेगा? हर किसी के लिए ये फिक्स रहेगा बेटा, समझ आया ना। सो यहां पर देखो OH अब लेफ्ट साइड में है, जो लेफ्ट साइड में है उसको ऊपर रखो, OH H, देन कौन है? H OH, देन कौन है बेटा? OH H, देन कौन है? H एंड OH। बस इतना तमाम बात है। तो उसी तरह इसको भी बना सकते हो। क्या डिफरेंस होगा? सिर्फ H ऊपर होगा, OH नीचे होगा इसके लिए, ठीक है। तो ये सारे तमाम स्ट्रक्चर मैंने बता दिया, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना आप, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक, ओके। तो ये ध्यान रखें, समझ आए ना। तो मैं जाऊंगा आप अपना ओरिजिनल काम पर। तो यही स्ट्रक्चर उन्होंने बनाया है, अल्फा डी glucose OH ग्रुप नीचे में है यानी राइट साइड में है, and beta D glucose OH group कहां पर है? ऊपर में है यानी लेफ्ट साइड में, ठीक। सो देखिए, write the Haworth projection formula for alpha D plus glucopyranose, इसी स्ट्रक्चर को ही ग्लूकोपायरानोस कहते हैं। Draw ring structure of alpha D glucopyranose, मतलब यही स्ट्रक्चर अल्फा डी ग्लूकोपायरानोस का बात कर रहे हैं। अगर बीटा डी ग्लूकोपायरानोस कहे तो ये बनाना है बेटा, समझ आया सबको? वेरी क्लियर नाउ, ठीक है। तो अब बात करते हैं साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ गैलेक्टोस।
glucose और गैलेक्टोज में क्या अंतर है बेटा? What is the difference between glucose and galactose? Everything is same, but सिर्फ कार्बन नंबर फोर पे, कार्बन नंबर फोर पे glucose में OH ग्रुप नीचे रहता है, लेकिन गैलेक्टोज में OH ग्रुप ऊपर रहता है। देखना, ये देखिए, ये glucose में OH ग्रुप नीचे में है, लेकिन गैलेक्टोज में OH ग्रुप कहां पर है? ऊपर में है। तो यही अंतर है सिर्फ, this is the only difference, बाकी और यहां पर किसी भी तरीके का डिफरेंस नहीं है। So alpha D galactose and beta D galactose, इसको हम क्या कहते हैं? Alpha D galactose and beta D galactose कहते हैं। बेटा समझ आ गया सब लोगों को, क्लियर? ओके, सो ये बातें, तमाम बातें ध्यान रखना। अब आते हैं साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ फ्रुक्टोज, ठीक है। अब आते हैं क्या, साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ फ्रुक्टोज। तो ये भी किसकी तरह बनाए हम लोग, same as like the glucose. ये किसकी तरह बनाए हैं, glucose में। तो अगर मैं देखूं इसका स्ट्रक्चर, इसमें भी alpha D glucose, alpha group कब होगा, यानी कार्बन नंबर टू पे देखिए ये आपका OH ग्रुप अगर नीचे में है तो ये अल्फा, OH ग्रुप ऊपर में, यानी OH ग्रुप लेफ्ट साइड में है तो alpha, OH group right side में है तो क्या होगा, sorry OH group left side right side में है तो alpha, then OH group left side में है तो बीटा, बीटा डी फ्रुक्टोज। तो सेम चीज यहां पर भी करके देखना, ठीक है। तो कैसे होगा, it is कैसे होगा मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है। आ, यहां मैं देखता हूं, देखिए C H two O H, ठीक है। Then उसके बाद में इसके, इसके बाद में आपका आता है C double one O, C double one O H, ठीक है। Then again H O H, ठीक है, और एच ओ एच, तो एक दो तीन चार, जो पांचवी नंबर कार्बन है अगेन इसको ये करो ओ एच एच, ठीक है। सो पांचवी नंबर कार्बन पे, पांचवी नंबर कार्बन पे ये क्या करेगा, अगेन इस पर अटैक करेगा, ठीक है। इस वाले ग्रुप पर अटैक करने के बाद तो आपको एक सी एच टू ग्रुप नीचे रह जाता है और एक C H two O H group नीचे में रह जाता है। तो आसानी से आप इसको क्या कर सकते हो, सेम मेथड जैसे मैंने यहां पर किया था, किसके लिए किया था, glucose के लिए किया था, as it is same method आपको इसके लिए भी करना है, फ्रुक्टोज के लिए। Okay, it is the same method applicable for fructose also, ठीक है बेटा। So I hope it is clear now, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, तो यहां पर देखते हैं glucose and galactose have pyranose form but fructose have furanose form, ठीक है। glucose किसके फॉर्म में रहता है, पायरानोस फॉर्म, एंड फ्रुक्टोज किसके फॉर्म में रहता है, फ्यूरानोस फॉर्म, ठीक है। सो इतना ध्यान रखना। Then अब एनोमर क्या होता है, what is mean by anomer, यही बात मैंने कह दिया था, ठीक है। एनोमरिक कार्बन किसको कहते हैं, जब कार्बन नंबर वन पे OH ग्रुप का डिफर होता है, ठीक है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एनोमरिक कार्बन। जैसे यहां पर देख, देख, देखने को मिला ना आपको कि यहां देखो OH ग्रुप कहाँ था, इसमें OH ग्रुप राइट साइड में है, इसमें OH ग्रुप कहां पर है, लेफ्ट साइड में है। देखिए OH ग्रुप लेफ्ट साइड में, इसमें OH ग्रुप राइट साइड में। तो सेम कार्बन, कार्बन नंबर वन पर जब OH ग्रुप एक तरह, एक बार लेफ्ट एक बार राइट, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, that is called as anomeric carbon. उसी को हम लोग क्या कहते हैं बेटा, उसी को हम कहते हैं एनोमरिक कार्बन कहते हैं, ठीक है। I hope it is very clear now, ठीक है। सो अब समझते हैं disaccharides, what is meant by disaccharides बेटा, ठीक है। डाइसैकेराइड्स क्या होता है? सो डाइसैकेराइड्स जब इसको आप हाइड्रोलाइसिस करते हो तो दो मोनोमरिक यूनिट देता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, डाइसैकेराइड कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ये तीनों एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। Sucrose, माल्टोस, लैक्टोज। Sucrose क्या है पूछा गया, डाइसैकेराइड मोनोसैकेराइड क्या है, ठीक है। So sucrose is disaccharide because it gives alpha D glucose and beta D fructose. ये क्या देता है, alpha D glucose and beta D fructose. Then maltose क्या देता है आपको हाइड्रोलाइसिस करना, alpha D glucose plus alpha D glucose. Then lactose क्या देता है, beta D galactose and beta D glucose. देखो मैंने ये क्वेश्चन ऐड नहीं किया, एमसीक्यू में आया था कि इनकी हाइड्रोलाइसिस पे कौन-कौन सी यूनिट मिलता है, इनकी हाइड्रोलाइसिस पर कौन-कौन सी यूनिट मिलता है, तो ये याद रखना जरूरी है। मैं यहाँ स्ट्रेस कर रहा हूँ बीबीआईएमपी। Sucrose तो आपका याद हो गया क्योंकि sucrose हाइड्रोलाइसिस करने पर glucose और फ्रुक्टोज मिलता है, खत्म। माल्टोस आपको ध्यान रखना, दोनों का दोनों क्या मिलता है, glucose, वेरी सिंपल। लैक्टोज क्या देता है, एक beta D galactose and beta D glucose, clear है जी, ठीक। Then उसके बाद आते हैं किसकी तरफ, we are coming into the sucrose, ठीक है। तो sucrose क्लियर है बेटा। So almost our lecture is now 50 minute. तो sucrose क्या होता है, what is meant by sucrose, ठीक है। Sucrose ओके क्या है, it is a non reducing sugar, it is composed of alpha D glucose and beta D fructose. ये किसे कॉन्सिस्ट करता है, alpha D glucose and beta D fructose, ठीक है। These two monosaccharides are held together by कौन सा, C1 and C2 glycosidic linkage. आपसे पूछा गया बेटा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज क्या है, और एमसीक्यू में पूछा था कि sucrose में कौन से कार्बन का बीच में ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज होता है, then it is carbon number one and carbon number two. समझ आया? ये सारे बातें आप लोगों को ध्यान रखना जरूरी होता है क्योंकि एग्जाम में पूछता है, ठीक। सो देखो कैसे आया, मैं आपको दिखा देता हूं ना।
इसको हम क्या कहते हैं, इन्वर्ट शुगर कहते हैं, क्योंकि sucrose को आपने ये कर दिया तो क्या प्लस था, अब जाके ये क्या बन गया, लेवोरोटेटरी बन गया, इसलिए इन्वर्टेड शुगर कहते हैं glucose एंड फ्रुक्टोज। ओवरऑल इसका रोटेशन पहले प्लस था, ओवरऑल रोटेशन यहाँ जाके माइनस बनता है, सो इसलिए क्या कहते हैं इसको, इन्वर्टेड शुगर कहते हैं, ठीक है। सो अब पूछा था कौन सी कार्बन का बीच में रहता है, ठीक है। सो यहाँ पर देखो बेटा अच्छा से, तो ये आपका glucose है, ये आपका फ्रुक्टोज है, तो इन दोनों का बीच में कौन से लिंकेज रहता है, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज रहता है। सो कैसे देखो, ये कार्बन नंबर वन है, ये कार्बन नंबर टू, किससे, फ्रुक्टोज से, कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर टू, ठीक है बेटा। तो क्या कर दिया, वहां से यहां से एक OH ग्रुप निकाल दो और एक कनेक्शन मिल जाएगा आपको, ठीक है। सो OH ग्रुप कह रहा हूं, क्या निकालना है, H2O group निकाल दो। सो आपका कनेक्शन क्या रहेगा, O और O, ठीक है। सो ये देखो, जैसे ही पानी निकाल दिया आपने, बाकी सब कुछ सेम है, ठीक है, बाकी सब कुछ सेम है। ये glucose के स्ट्रक्चर है, ये फ्रुक्टोज के स्ट्रक्चर। सो दोनों का बीच में कौन सा लिंकेज है, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। तो एग्जाम में पूछा गया था फ्रुक्टोज सॉरी sucrose में या इन्वर्टेड शुगर में कौन सा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है, तो C1 of glucose and C2 of किसका, C1 of glucose and C2 of fructose, ये लिंक याद रखना है, ठीक है। और इसको फॉर्मूला बनाना आने से तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि आपको glucose का हावर्ड प्रोजेक्शन आता है, फ्रुक्टोज का आता है, बस क्या करना है, जोड़ देना है, इतना प्रैक्टिस आपको चाहिए बेटा। समझ आया क्या, क्लियर, ठीक है। सो अब बात करते हैं किसका बारे में, माल्टोस के बारे में। अब बात करेंगे माल्टोस। तो माल्टोस में क्या होता है, देखिए माल्टोस में क्या होता है, it is है, ये क्या है, ये एक रिड्यूसिंग शुगर है। इट इज कंपोज्ड ऑफ, क्या रहता है इसके अंदर, it is composed of two alpha D glucose unit, दो alpha D glucose, this units are held, दोनों अल्फा डी glucose को कैसे हेल्ड किया जाता है, C one and C four, C one and C four glycosidic linkage के थ्रू से होल्ड किया जाता है बेटा। तो कैसे, यहां देखो, देखो ये glucose है, ये भी glucose है, तो इसका सी वन कार्बन से आ रहा है, इसका किससे, सी फोर कार्बन से। सो वहां से पानी हटा दिया आपने, जैसे ही पानी हटा दिया तो क्या मिल रहा है आपको, ये वाला लिंकेज मिल रहा है। कौन से, C one and C four glycosidic linkage, C one and C four glycosidic linkage, ठीक है बेटा। सो ये बात भी अच्छी तरीके से समझ, सब कुछ सेम है, बस यहां से एक पानी के मॉलिक्यूल हटा दिया जाता है और एक ऑक्सीजन ऑक्सीजन का बीच में बॉन्ड बनाया जाता है, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कहते हैं, ठीक है। सो उसके बाद आपका आता है बेटा लैक्टोस। तो लैक्टोस क्या है, लैक्टोस क्या है, तो these two monosaccharides are held together by कौन सी linkage, C one C four glycosidic linkage, ठीक है। सी वन सी फोर ग्लाइकोसाइडिक, एक बीटा डी गैलेक्टोज से, एक बीटा डी glucose से, C one and C four. तो ये बना के तो फाइनल आपका ये बनता है C one C four glycosidic linkage, ठीक है। और इसके बाद बाकी कोई भी नहीं आएगा और, ठीक है। सो पॉलीसेकेराइड्स में आपका एमाइलोस है, नहीं पूछेगा, ठीक है। एमाइलोसेप्टिन नहीं पूछेगा, ठीक है। सेलुलोस नहीं पूछेगा। देन सो फाइनली हम आते हैं, हम आते हैं, ठीक है। सो।
नेक्स्ट इज ग्लाइकोजन, नहीं पूछेगा ये, ओके। अब यहाँ से तो दिस इज ओके, ये है आपका reducing and non reducing sugar, reducing and non reducing sugar. तो इसको कैसे करें बेटा, ये भी PYQ है आपका, ठीक है, reducing and non reducing sugar. तो मोटा मोटा मैं बता दूंगा, all those carbohydrates which reduce, जो Fehling solution and Tollens reagent इसको रिड्यूस कर सकता है उसी को रिड्यूसिंग शुगर कहते हैं। एग्जाम्पल जरूर ध्यान रखें, मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड, एग्जाम्पल जरूर ध्यान रखें बेटा, ठीक है। सो ज्यादा समझाने वाला बात नहीं, ये याद रखने वाली बात है, ठीक है। Then those carbohydrates which do not reduce Tollens reagent and Fehling solution, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, नॉन रिड्यूसिंग शुगर, ठीक है। So I hope it is very clear. So देखिए एग्जाम में पूछा गया था 2005 में, 2015 में, what are reducing and non reducing sugar. Reducing sugar और नॉन रिड्यूसिंग शुगर क्या होता है, इसको पूछा गया था बेटा, क्लियर। सो चले फिर हम शुरू करते हैं नेक्स्ट फ्रॉम योर proteins, ठीक है। देखो अब what are proteins, proteins क्या होता है? Proteins are the most abundant water molecule, okay, molecule of the living system, ठीक है। ऑल proteins आर पॉलीमर ऑफ किसका, अल्फा एमिनो एसिड। प्रोटीन किससे बना है, मतलब मोटा मोटा अल्फा एमिनो एसिड। तो प्रोटीन क्या होता है, most abundant water molecule of the living system, मतलब protein most abundant water molecule create होता है, उसके पास बहुत ज्यादा वाटर मॉलिक्यूल होता है, कहने का मतलब, ठीक है। सो बात आती है अब amino acid. What is meant by amino acid? Amino acid are those organic compound, यानी अमाइनो एसिड कौन से कंपाउंड है, ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसके पास क्या रहता है, which contain एटलीस्ट एक कार्बोनिल ग्रुप रहता है, एक कार्बोनिल ग्रुप रहता है that is C double O H, है ना, यानी एसिडिक ग्रुप, और एक क्या रहता है, एक एमिनो ग्रुप रहता है जो कि एन एच टू ग्रुप, ठीक है। सो क्लासिफिकेशन, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, एमिनो एसिड। देखो सवाल पूछा गया what are amino acids, 2018 के सवाल है, 2018 के सवाल है what are amino acid, ठीक है बेटा। सो नेक्स्ट आते हैं classification of amino acids. Amino acids को कैसे क्लासिफाई किया जाता है? So depending on the relative position of the amino group with respect to carbonyl group, the amino acids can be classified alpha, beta, gamma. So इतना बड़ा क्लासिफिकेशन तो आपको नहीं पूछेगा, बट ध्यान रखना सी डबल एच ग्रुप से जितना दूर होते जाएगा उतना अल्फा, एक दो दूर हुआ तो बीटा, तीन दूर हुआ तो गामा, ऐसे है, ठीक है। सो ये नोमेनक्लेचर जनरल फार्मूला को समझते हैं हम इधर, ठीक है बेटा। तो यहाँ क्या कह रहा है देखो, all the all amino acids are optically active, सारे के सारे amino acids active, optically active होता है क्योंकि इनके पास कायरल कार्बन रहता है, लेकिन एक एक्सेप्शन है, कौन है, ग्लाइसिन। तो this is the formula glycine. देखो ये जनरल फार्मूला है कि नहीं, देखो ना एमिनो एसिड्स का एक C double O H group must भी रहना ही है, रह, रह, रह गया, और एक एमिनो ग्रुप मास्ट भी रहना ही है, ठीक है, इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, that is why it is called as, that is why it is called as amino acid. लेकिन ये ऑप्टिकली इनएक्टिव क्यों? Because it does not contain chiral carbon. क्यों? ये दोनों ग्रुप सेम है, तो कायरल कार्बन होने के लिए सारे के सारे ग्रुप अलग-अलग होनी चाहिए होता है। बेटा समझ आया? तो general structure of amino acid, amino acids का जनरल स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं। So this is the general structure, ठीक है। जनरल स्ट्रक्चर माने एक आर ग्रुप, ये कौन से चलते रहेगा, एक एन एच टू ग्रुप और एक C W H group match रहना ही पड़ेगा, ठीक है। सो ये कौन सी कार्बन है? So this is the chiral carbon, ठीक है। सो कायरल कार्बन, इसीलिए कौन ऑप्टिकली एक्टिव होता है? ये सब ऑप्टिकली एक्टिव होता है, they are optically active due to the presence of chiral carbon, ठीक है। All naturally occurring amino acids are levorotatory, सारे के सारे किसकी तरफ घूमता है? लेफ्ट की तरफ घूमता है अपॉन पासिंग लाइट, ठीक है। सो एमिनो एसिड्स की classification, classification of amino acid, ठीक है। कैसे कैसे एमिनो एसिड्स को क्लासिफाई किया जाता है, क्लासिफिकेशन ऑफ एमिनो एसिड्स कैसे? Amino acids are broadly classified into two categories. Amino acid को ब्रॉडली कितने कैटेगरीज में हम क्लासिफाई कर सकते हैं? इनटू टू कैटेगरीज, ठीक है। तो पहला होता है आपका essential amino acids, essential amino acids. तो एसेंशियल एमिनो एसिड्स क्या होता है? जो एमिनो एसिड्स हमारे शरीर सिंथेसाइज नहीं करता है ना, the acids which can not be synthesized in the body must be obtained through diet are known as essential amino acid. यानी जो जो एमिनो एसिड्स हमारा शरीर, हमारा शरीर क्या नहीं कर सकता है, सिंथेसाइज्ड नहीं कर सकता है, बना नहीं सकता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? Essential amino acids. Total कितना एसेंशियल एमिनो एसिड्स है बेटा? 10। और ध्यान रखना कौन है? ल्यूसाइन, आइसोल्यूसाइन एटसेट्रा। ये एग्जाम्पल जो जरूरी है, एग्जाम्पल ध्यान रखना बेटा, ठीक है। इसको पढ़ना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा, तब जाके आपका एग्जाम्पल सब याद रहेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है नॉन एसेंशियल एमिनो एसिड, जो हमारा बॉडी में सिंथेसाइज्ड होते हैं उसी को हम लोग कहते हैं नॉन एसेंशियल एमिनो एसिड्स, ठीक है। The amino acids which can be synthesized in the body are known as non essential amino acid. जो हमारी बॉडी के अंदर सिंथेसाइज होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं बेटा? Non essential amino acid. तो एग्जांपल आपका ग्लाइसिन, एलानिन, ठीक है। So total non essential amino acids कितना है? ये भी 10 है, ठीक बेटा। I hope it is clear now. आगे बढ़े तो आगे देखते हैं। सो ट्रिक्स कैसे याद रखना, देखो गावली, गावली जी आई एल आई, तो कैसे ग्लाइसिन एंड अलानिन दोनों नॉन एसेंशियल, बाकी valine, leucine and isoleucine they are essential, ठीक है। सो इतना ही ध्यान रखना है, सो आपको ऐसे ध्यान रखना है, ठीक है। So on the basis of number of functional group amino acids are of 3 types. Again functional group, ठीक है। तो देखते हैं, पहला है आपका एसिडिक।
जिसे हमने देखा है एमिनो एसिड में दो ग्रुप है, एक एमिनो, ठीक है, जैसे एमिनो एसिड्स में आपने क्या देखा था, जनरलाइज फार्मूला अगर देखूं तो एक तरफ आपका सी डबल ओ एच है, एक तरफ आर ग्रुप है, एक तरफ एन एच टू ग्रुप है, ठीक है, एक तरफ आपका एच है, ठीक है। तो ये देखो सी डबल ओ एच माने क्या होता है बेटा, it is acid, and N H two माने क्या होता है, इट इज बेस। ये बेस है, ये एसिड है, ठीक ना। तो base N H two base and C double O H ये क्या है, एसिड। तो इसका मतलब क्या कर सकते हैं हम अभी, तो अगर ज्यादा बेस ग्रुप रहा किससे, सी डबल ओ एच से, तो वो बेसिक होगा। एन एच टू से ज्यादा सी डबल ओ एच ग्रुप अगर रहा तो ये कौन सा होगा, वो एसिडिक होगा। अगर दोनों बराबर में रहे तो वो क्या होगा, न्यूट्रल होगा। वो क्या होगा, न्यूट्रल। सो पहले देखिए एसिड का, those amino acids which contain more C double O H group, तो ज्यादा C double O H group रहना पड़ेगा किससे, एन एच टू से। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, एसिडिक एमिनो एसिड। सो याद रखने के लिए एस गॉड, क्या, aspartic acid and glutamic acid, समझ आया? तो ये बात ध्यान रखें, ठीक। देन नेक्स्ट आता है आपका बेसिक एमिनो एसिड। देखिए इसका मतलब क्या है, एन एच टू ग्रुप ज्यादा रहेगा। देखिए those amino acids which contain more N H two group, कौन सी group, more N H two group as compare to कौन सी group, C double O H group. So इसी को acidic. Then example Babu like his art, Babu माने बेस, ठीक है, बेसिक, तो लाइसाइन, हिस्टिडाइन, अर्जिनाइन, ध्यान रखना जरूरी है, याद रखना जरूरी है बेटा, ठीक। देन उसका बाद आता कौन है, न्यूट्रल अमाइनो एसिड्स। तो neutral amino acids, neutral amino acids, those amino acids which contain equal number of C double O H and N H two group. जितना सी डबल ओ एच ग्रुप है उतना एन एच टू ग्रुप रहेगा, तो उसको क्या कहते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, that is called as neutral amino acid. So Gowli, तो जितना गावली में है वही आपका ट्रिक्स है, ठीक है बेटा। So now our lecture is 1 hour 3 minute, तो और 10-15 मिनट में हमारा लेक्चर खत्म हो जाएगी बेटा, ठीक है। तो टेंशन ना लियो, छोटा सा चैप्टर है। देन उसका बाद आता है आपका zwitter ion. So what is meant by zwitter ion? Zwitter ion मतलब क्या, an aqua solution, in aqua solution the carbonyl group can lose a proton and amino group can accept a proton, giving rise to dipolar ion called as zwitter ion. ठीक है, सीबीएसई का ये बहुत बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है, लेकिन महाराष्ट्र बोर्ड में कई बार पूछा नहीं गया, हो सकता है इस बार पूछे, तो ध्यान रखें, ठीक है। सो यहाँ देखना C double O N H two, बस क्या अंतर है इन दोनों में, जो ये एच है ना, कभी ये, ये ले लेता है, देखिए अगर ये ले लेता है, इधर निगेटिव हो गया, इधर एन एच थ्री पॉजिटिव हो गया, देखिए एन एच थ्री पॉजिटिव, देन ये सी डबल ओ निगेटिव हो गया। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ज्विटर आयन कहते हैं। This is called as zwitter ion. ठीक है बेटा, समझ आ गया सबको? हम्म, नेक्स्ट आता है पेप्टाइड बॉन्ड और peptide linkage, very very important, ठीक है। तो यहाँ क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड और पेप्टाइड लिंकेज। तो कैसे होगा पेप्टाइड बॉन्ड या पेप्टाइड लिंकेज? तो peptide bond is an amide bond form between carboxylic acid group and NH2 group. ये कौन सी बॉन्ड है? ये एक एमाइड की बॉन्ड है। कैसे हुआ देखना, peptide bond connect to amino acid, peptide bond के थ्रू से दो एमिनो एसिड कनेक्ट होता है। देखो क्वेश्चन पूछा गया, what is peptide linkage and what is peptide bond. तो आप समझ रहे हो ना how it is important. Then यहां देखना, when two amino acid, जब दो एमिनो एसिड्स कंबाइन करते हैं, when two amino acids combine with each other then resulting species is called as dipeptide. जब दो एमिनो एसिड कंबाइन करते हैं कैसे, यहां देखिए ये एक एमिनो एसिड है, देखो बेटा NH2 CH C double one O O H, ये एसिडिक ग्रुप है, यहां पर आर ग्रुप है, यहाँ एच ग्रुप है और इधर एमिनो ग्रुप है। यहां तो समझ आया बेटा, ठीक ना। सो जब अगर आपको समझ आया तो आप क्या कर सकते हो, यहां पर what you can do, यहां से आप हटा दो पानी की मॉलिक्यूल को। जब आप यहां से पानी को निकाल दोगे तो कौन सी लिंक मिल रहा है आपको, एक सी डबल वन ओ का लिंक मिल रहा, ठीक है। Then यहां पर एक एन और एक एच, ठीक है। सो पूरा का पूरा ये पेप्टाइड बॉन्ड है ना, तो इसी लिंकेज को हम लोग क्या कहते हैं, पेप्टाइड कहते हैं। ये link C double one O N H, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, पेप्टाइड कहते हैं, ठीक है। सो क्वेश्चन पूछा गया देखो, how is tripeptide form, मतलब ट्राईपेप्टाइड कैसे तैयार होगा। ये एक यूनिट है, ये एक यूनिट, दो यूनिट हुआ तो कौन सी यूनिट बना आपका, डाईपेप्टाइड बना। लेकिन ट्राईपेप्टाइड के लिए क्या बनेगा, प्लस और एक यूनिट लगा दो इसमें, एन एन एच एच, ठीक है। Then आपका क्या है, सी एच, यहाँ R C double one O O H. तो यहाँ यूनिट जब तीन यूनिट एक साथ जुड़ जाएगा तो वो क्या बनेगा, ट्राईपेप्टाइड। खत्म। How is peptide linkage form? Peptide linkage form by the removal of water molecule between the two amino acids. दो एमिनो एसिड्स का बीच में जो पानी हटाया जाता है then peptide link तैयार होता है। समझ आया बेटा? So I hope it is very very clear now. So अगर नहीं क्लियर है तो यहाँ पर देख लो एक बार, यहाँ से मैं एक बार और एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है, एक बार और एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ कैसे है, ठीक। आ, हाँ ठीक। सो यहाँ देखिए इन्होंने डाईपेप्टाइड बनाया, कैसे बनाया देखिए, वाटर मॉलिक्यूल को रिमूव कर दिया, रिमूव कर दिया, सो क्या मिला, NH2 जैसे थे वैसे, ठीक है, NH2, then CHR, CHR जैसे वैसे। अब C double one O, C double one O, then यहाँ वाटर मॉलिक्यूल जब हटा दिया अब इसको तो क्या मिलेगा, NH, देखो NH CHR C double. So ये जो लिंक है इसी को हम लोग क्या कहते हैं बेटा, पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं।
उसी को हम क्या कहते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड। तो यहाँ हमसे और सवाल पूछा है, देखिए क्या पूछा है, explain the formation of peptide linkage in protein with an example, 2022 की सवाल है। How is peptide linkage formed in proteins, 2010 की सवाल है। Write the correct reaction for the formation of peptide bond between amino acids. तो मोटा मोटा यही बात बार बार घुमा दोगे हो गया, ये सारा क्वेश्चन का यही जवाब है, ठीक है। बस ट्राईपेप्टाइड का केस में क्या होगा, एक यूनिट और एक्स्ट्रा जोड़ देना ट्राईपेप्टाइड, ठीक बेटा, समझ आया कि नहीं, क्लियर ना? So I hope it is very clear now, ठीक है। So classification of proteins, proteins की क्लासिफिकेशन देखते हैं अभी। What are the classification of proteins, ठीक है। सो यहाँ देखो protein, how are protein classified on the basis of intermolecular shape. Intermolecular shape के आधार पर प्रोटीन को कैसे क्लासिफाई किया जाता है, तो ये याद करना है। एक आपका होता है फाइब्रस प्रोटीन, दूसरा होता है ग्लोबुलर प्रोटीन। जरूर याद रखें बेटा इस डेफिनेशन को। सो फाइब्रस प्रोटीन में क्या होता है, व्हेन टू पॉलीपेप्टाइड चेन, दो पॉलीपेप्टाइड चेन, पॉलीपेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड चेन समझ है ना, दो एमिनो एसिड जब जुड़ रहा है वो क्या है, पेप्टाइड चेन, पेप्टाइड चेन बन रहा है। जब when दो polypeptide chain run parallel and are held together by hydrogen and disulfide bonds, then this fiber structure is formed. तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, फाइब्रस प्रोटीन कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम देख सकते हैं, ठीक है, फाइब्रस प्रोटीन, ठीक है। सो थोड़ी देर में देखते हैं, नीचे में है। ओके, सो फाइब्रस प्रोटीन आपका याद रहेगा अभी, ठीक है। देन उसका बाद आता है कौन सा, ग्लोबुलर प्रोटीन। क्या कह रहे हैं, when the two chain of polypeptide, polypeptide coil to give a spherical shape. जो पैरेलल चेन वो क्या करना है, कॉइल बनाना है, कॉइल बनाना है, कॉइल बनाना है, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ग्लोबुलर चेन कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल इंसुलिन, ये सारे इन एग्जाम्पल और डेफिनेशन याद रखो, ठीक है। समझाने वाली चीज तो ज्यादा है नहीं इसमें, फटाक फटाक से डेफिनेशन याद रखना है और एग्जाम में जाके छाप देना अभी, ठीक है। हम लोगों को अभी पीएचडी नहीं करना है, अभी मार्क्स स्कोर करने की बात सोचना है, ठीक है। Structure and shape of protein can be classified at four different level, एक primary, secondary, tertiary and quaternary. देखिए प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन कैसा होता है, proteins may have one और मोर पॉलीपेप्टाइड चेन। प्रोटीन के पास एक से अधिक पॉलीपेप्टाइड चेन रहता है। अभी अभी देखा आपने पेप्टाइड बॉन्ड कैसे तैयार होता है, अल्फा एमिनो एसिड से, एमिनो एसिड से पानी मॉलिक्यूल निकालने के बाद एक पेप्टाइड चेन बन जाता है वही, ठीक है। So primary structure of protein क्या होता है, प्रोटीन के पास क्या रहता है, एक से अधिक पॉलीपेप्टाइड चेन रहता है। Each polypeptide in a protein has amino acid, ठीक है। हर प्रोटीन पे क्या रहता है, हर चेन पे पॉलीपेप्टाइड चेन पे एमिनो एसिड्स रहता है with other in a specific sequence, कुछ एक स्पेसिफिक सीक्वेंस में, ठीक है। मैं ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि पूछता नहीं है। Then secondary structure of protein, ये भी ध्यान रखो, ठीक है। उसके बाद टर्सरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन, ठीक है। सो इसमें भी देखिए इसमें क्या होता है, secondary of secondary structure of protein is obtained by coiling of primary structure, ठीक है। सो प्राइमरी स्ट्रक्चर अभी दिखा रहा हूं। This coiling is possible due to hydrogen bonding. ये कॉइलिंग किसकी वजह से होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से। सो दो तरह का होता है, एक अल्फा हेलिक्स, दूसरा आपका होता है बीटा हेलिक्स। देखिए अल्फा हेलिक्स में क्या हो रहा है बेटा, it is right handed coiling and possible by intermolecular hydrogen bonding. तो ये देखिए ये आपका पूरा पॉलीपेप्टाइड चेन है और इसका कॉइलिंग कैसे हुआ, by the right hand side, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। सो देन उसके बाद बीटा प्लेटेड सीट, ये आपका कौन सा है, this is your alpha helix. Then beta pleated sheet का देखिए कैसे है, बीटा प्लेटेड सीट, ठीक है। बीटा प्लेटेड सीट में भी क्या इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है, ठीक है। कैसे है देखिए, सी डबल वन ओ, ये एच ग्रुप है, इधर का एच है, तो यहाँ का बीच में intermolecular H bonding, C H R N H R, again N H है, यहाँ का C double one O H का बीच में अगेन इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग। बेटा समझ आया कि नहीं? सो ये आपका बीटा हेलिक्स है, ठीक। देन ये आपका tertiary structure, tertiary structure of protein, it is form by coiling of secondary structure. Again इसको कैसे बनाया जाता है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर को कॉइल करके, ठीक है। और कुछ बात है नहीं। देन क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। सो ये सब तो आया नहीं, तो इसलिए मैंने ज़्यादा ध्यान भी नहीं दिया, क्योंकि टाइम पास करके फायदा नहीं है, हमें पीएचडी नहीं करना, हमें वहां जाके ज़्यादा मार्क्स स्कोर करना है, ठीक है बेटा। So I hope it is clear now. So अब आते हैं denaturation of protein. Explain denaturation of protein, 2020 का सवाल है। What is denaturation of protein, 2022 का सवाल है। सो यानी पूछता है। सो, एक आपने इसका एग्जांपल बेस्ट है बॉइलिंग ऑफ एग। अंडे को बॉयल करते हो क्या होता है, उसमें प्रोटीन डीनेचर हो जाता है, कोयल अप हो जाता है, ठीक है। So due to physical change like change in temperature और chemical change like change in pH, the native shape of the protein is destroyed. Native shape of the protein is destroyed and biological activity is lost. This is called as denaturation of protein. ठीक है, इसका डेफिनेशन और भी अच्छे से लिखा हुआ है आपके पीवाईक्यू की आंसर में, उसमें से भी आप याद कर सकते हो, ठीक है। बाकी बताना मेरा काम है, याद करना आपके काम है भाई। देखो कर्डलिंग ऑफ मिल्क भी एग्जांपल है, coagulation of egg on boiling ये भी एग्जांपल है, ठीक। तो अब आती है न्यूक्लिक एसिड, ये लास्ट हिस्सा है, तो पाँच मिनट लूंगा, ज्यादा नहीं, छोटा सा है। जो जो सवाल पूछा है आपको काम दूंगा, वो काम आपको करना है। तो एक सवाल आया था देखिए 2017 में, what are nucleic acids, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड्स क्या होता है यही पूछा है। So nucleic acid, chromosome and nucleic acids are particles which are responsible for transmission of inherent character from one generation to next. मतलब ये जो न्यूक्लिक एसिड होता है ना, न्यूक्लिक एसिड जैसे होता है ना पेरेंट्स, अपना पेरेंट्स का जो कैरेक्टरिस्टिक अपने बच्चों में झलकने लगता है। सो ये क्या होता है, ये है इनहेरेंट प्रॉपर्टी, किसके वजह से, ये न्यूक्लिक एसिड के वजह से होता है, ठीक है। सो न्यूक्लिक एसिड बेसिकली दो तरह का है, आपका dna है, rna है। dna आपका डीऑक्सीरिबो न्यूक्लिक एसिड है और rna आपका रिबो न्यूक्लिक एसिड है।
ठीक है बेटा। So chemical composition of nucleic acid, nucleic acid का कंपोजिशन क्या है? On complete hydrolysis of dna और rna, nucleic acid gives three different component. Nucleic acid क्या दिया जाता है? तीन डिफरेंट कंपोनेंट्स दिया जाता है, ठीक है। कौन सा? एक पेंटोज शुगर, देखो write the structure of D ribose, ठीक है। सो डी डीऑक्सीराइबोस और डी राइबोस, ये उनका सेफ है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, पेंटोज। तो dna molecule contain beta D deoxyribose sugar, whereas RNA contains beta D ribose sugar, ठीक है। ये बात ध्यान रखना आपको। dna के पास क्या रहता है? dna मॉलिक्यूल के पास बीटा डी डीऑक्सीराइबोस रहता है और शुगर के पास, rna के पास कौन सा बी बीटा डी राइबोस रहता है, ठीक है बेटा, ठीक है। सो ज्यादा नहीं आया इसलिए मैं नहीं कह रहा हूँ। Write the structure of D ribose, तो डी राइबोस का स्ट्रक्चर आप लिख देना, ठीक है। So beta D ribose, this is the structure, ठीक है बेटा। सो ये स्ट्रक्चर बना देना। नेक्स्ट आती है फॉस्फोरिक एसिड। देखिए फॉस्फोरिक एसिड और nitrogenous base, it is common product for both dna and rna. rna में भी फॉस्फोरिक एसिड रहता है एंड dna में भी फॉस्फोरिक एसिड रहता है, ठीक है, यानी एच थ्री पी ओ। अब नाइट्रोजनियस बेस, नाइट्रोजनियस बेस देखिए बहुत कुछ है, पढ़ना बहुत कुछ है। मैंने आप लोगों को क्लास में स्ट्रक्चर बनाया था, स्ट्रक्चर बनाने के लिए बोला था किसका, देखो dna मॉलिक्यूल का, dna में क्या होता है, adenine, guanine, thymine and cytosine. Then उसके बाद rna में कौन सा है, adenine, guanine and cytosine and uracil. तो इन सब का स्ट्रक्चर मैंने बनाने के लिए बोला था, पर देखो draw the structure of adenine, thymine, PYQ में है, और जो आपको मैंने क्वेश्चन में दिया था आपकी बुक में भी है, आपको ऑलरेडी सीट बनाने के लिए बोला था, वहां का सीट से आपको इनके स्ट्रक्चर याद रखना है, ठीक है बेटा। Then उसका बाद आता है देखो स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लिक एसिड, क्या कह रहा है, write the structure of nucleoside. Nucleoside का स्ट्रक्चर पूछा है 2013 और 16 में। क्या क्या पूछा, a nucleoside consist of two basic component, दो बेसिक कंपोनेंट रहता है इनके पास, ठीक है, of nucleic acid, that is एक पेंटोज शुगर, ये आपकी पेंटोज शुगर है, this is the pentose sugar, ठीक है। Then उसका बाद एन क्या रहता है, नाइट्रोजनियस बेस, ये नाइट्रोजनियस बेस, और नाइट्रोजनियस बेस कौन है, ये सारे एडिनाइन, गुआनाइन, ओके, साइटोसाइन, ये सब है, ठीक है बेटा। सो ये बात ध्यान रखना, write the structure of nucleoside, ठीक। सो यही चीज है, न्यूक्लियोसाइड क्या है। Then nucleotide क्या होता है, when nucleoside is linked to phosphoric acid at 5 position of the sugar and nucleotide is formed। तो ये आपका न्यूक्लियोटाइड है, ठीक है। So write the structure of nucleotide, पूछा ना 13 एंड 16, ठीक है बेटा। सो यही स्ट्रक्चर है, ठीक है, आपके न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर यही है। सो बेस ये है, then आपका फॉस्फोरिक एसिड ये इधर से कनेक्ट हो रहा है, कहां पर, 4 नंबर कार्बन पे। बस ये सारे तमाम बातें हैं, अगर नहीं समझ आए तो मेरे से पूछ लेना, ठीक है।
तो ये तमाम बातें हैं आपके इस चैप्टर के, बाकी और कुछ नहीं है, ये सब और नहीं पूछेगा, जो भी है इसको पढ़ना आपको बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। सो अगर लास्ट में टाइम मिले तो एक चीज़ जरूर करना, आपका विटामिन विटामिन कुछ नहीं पढ़ना क्योंकि एग्जाम में मैंने कभी देखा नहीं। सो अगर हो सके तो ये वाला differences, difference between dna and rna एक बार देख लेना, ठीक है। तो ये सब के साथ मैं अपना सेशन को ख़त्म कर देता हूँ at 1 hour 17 minute. Thank you so much and जय हिंद।